नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, paper hacker में आपका स्वागत है। आज देखने वाले हैं History का लेक्चर नंबर ये थर्ड रहने वाला है। MCQ क्वेश्चन है सारे के सारे, BA part one second semester का History का लेक्चर नंबर थर्ड। हमने तुर्कों का उदय देख लिया, ठीक है, और जो गुलाम वंश हमारा स्टार्ट होता है उसका जो ऐबक है, ठीक, कुतुबुद्दीन ऐबक जो प्रथम संस्थापक है उसको हमने देख लिया। आज हम उससे अगले बढ़ेंगे किसकी ओर, आज बढ़ेंगे इल्तुतमिश की ओर। किसके? इल्तुतमिश की ओर, क्योंकि जो जो मेन पॉइंट्स होते हैं वही आपके एग्जाम पूछे आएंगे, ठीक है, मगर उनसे कुछ रिलेटेड बीच के जो बच जाते हैं उनको हम देख लेंगे, ठीक है। तो बढ़ते हैं, बात करते हैं आज बीए पार्ट वन का second semester History का है। पहली बात को आपको पता होनी चाहिए कि आपका जो सब्जेक्ट है वो कहाँ से कहाँ तक है। पूछ सकता है कि जो second semester में जो History है वो किस सन से किस सन तक है, तो आपको याद होना चाहिए 1206, मतलब जो दिल्ली सल्तनत का काल होता है उससे लेकर, ठीक है, और सत्रह सौ सत्तावन तक, ठीक है, सत्रह सौ सत्तावन तक का इसमें आपको History देखने को मिल जाती है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, पहले ही प्रेट से आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकता है, ठीक है, बुक से संबंधित है इसलिए तो इसको ध्यान रखना है आपके लिए कि बारह सौ छह से लेकर सत्रह सौ सत्तावन तक। अब बढ़ते हैं, ठीक है, क्वेश्चनों की ओर। आज का जो टॉपिक रहने वाला है वो हो जाएगा इल्तुतमिश। हाँ भाई, हम आ चुके हैं, ठीक है, हम आ चुके हैं अपने टॉपिक की ओर। तो देखिएगा आज का जो टॉपिक रहने वाला है वो हो जाएगा इल्तुतमिश का, क्योंकि हमने इससे पहले जो आ, पहली बात करें गुलाम वंश की, ठीक है, पहली बात गुलाम वंश की बात कर लेते हैं थोड़ी सी। गुलाम वंश का प्रथम शासक और अंतिम शासक तो आपको याद होने ही चाहिए, तो गुलाम वंश पढ़ रहे हैं तो प्रथम शासक की बात करते हैं तो वो हो जाता है कुतुबुद्दीन ऐबक। कौन हो जाता है भाई? कुतुबुद्दीन ऐबक हो जाता है। अंतिम शासक की बात करें तो वो कौन हो जाता है? कैमूर्स। कैमूर्स कौन था भाई? कैमूर्स था, जो किनका बेटा हो जाता है? कैकुबाद का बेटा है। कल थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई थी, ठीक है, मैंने एक ही नाम बता दिए थे मगर दोनों अलग अलग हैं। जो कैमूर्स है वो किसका बेटा होता है? कैकुबाद का बेटा होता है। और कैकुबाद किसका बेटा होता है? बलबन का बेटा होता है, ठीक है। वो इसमें हम आगे पढ़ते हुए चलेंगे बहुत ही अच्छी प्रकार से। वही बात करते हैं गुलाम वंश कब से कब तक है, ये भी मैंने डेट आपको बता रखी है, ये पहले आपको पढ़ रखे हैं, पहले क्वेश्चन आ रखे हैं, ठीक है, नहीं देखी है तो वीडियो देख लेना, एक दूसरे रिलेटेड वीडियो है सारी की सारी। तो बात करते हैं गुलाम, गुलाम वंश जो आता है वो अपना आता है दिल्ली सल्तनत की बात करते हैं। पहली बात दिल्ली सल्तनत कब से आता है? बारह सौ छह से लेकर, बारह सौ छह से लेकर कब तक? जो पानीपत का युद्ध होता है पंद्रह सौ छब्बीस में बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच, तब तक आपका क्या रहता है? दिल्ली सल्तनत रहती है। यही बात करते हैं गुलाम वंश की। अगर गुलाम वंश का कार्यकाल हम देख लें, तो गुलाम वंश का जो कार्यकाल होता है वो होता है 1206 से लेकर 1206 से लेकर इसे उल्टा कर देना है 9 के लिए, तो क्या हो जाएगा 1290 तक। कब? 1206 से लेकर 1290 तक का कार्यकाल क्या होता है? गुलाम वंश का कार्यकाल होता है। ये क्वेश्चन पीछे बने हैं तो यहाँ पर बस रिपीट किया है क्योंकि गुलाम वंश पढ़ने हम जा रहे हैं इसलिए, ठीक है। अब बढ़ते हैं क्वेश्चनों की ओर। इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले लेना, देखते हैं, देखिएगा। अब हम बढ़ने वाले हैं इल्तुतमिश की ओर। तो जो ऐबक था, जो ऐबक था, उसके बाद ऐबक का बेटा होता है एक आराम शाह। आराम शाह, ऐबक की मृत्यु हो जाती है, ठीक है। आराम शाह जो होता है अकेला पड़ जाता है, आराम शाह अकेला पड़ जाता है। इसका फायदा उठाने के लिए इल्तुतमिश का आता है, यहां पर आता है और आराम शाह का वध कर देता है। इल्तुतमिश कहाँ बैठ जाता है? गद्दी पर बैठ जाता है, ठीक। गुलाम वंश की गद्दी पर कौन बैठता है? अब ये बैठेगा इल्तुतमिश आराम शाह, जो इल्तुतमिश का बेटा हुआ करता था, उसकी मृत्यु करके। और जो इल्तुतमिश कौन है, इसका ही खानदानी है, कह सकते हैं कि ये जो हो जाता है इसका दामाद हो जाता है। कौन? दामाद। बताओ, दामाद ने अपने साले की यहां पर हत्या कर देता है और सल्तनत को अपने अंडर में ले लेता है, ठीक है। तो यहां पर आपको इतना याद है, इतना याद है बहुत जरूरी है, ठीक है, इतना याद है बहुत जरूरी है। और जो गुलाम वंश के टोटल जो शासक हुआ करते हैं, गुलाम वंश के टोटल शासक हुआ करते हैं ग्यारह, ठीक है, ग्यारह शासक हुए हैं गुलाम वंश के, ये भी आपको याद होना चाहिए। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपका सामने दे रखा है, इल्तुतमिश किसका दामाद था? जो इल्तुतमिश था वो किसका दामाद था? अभी क्वेश्चन बताया आपके लिए, बिल्कुल जस्ट है ना, बिल्कुल जस्ट क्वेश्चन बताया है कि जो इल्तुतमिश था वो किसका दामाद था, बताइएगा। जो इल्तुतमिश हो जाता है वो ऐबक का दामाद था, आराम शाह का था, मोहम्मद गौरी का था या मोहम्मद गजनबी का था। राइट आंसर क्या होगा? देखिएगा, अभी हमने बताया था कि किसका बेटा, किसका आ, बेटा कौन था? आराम शाह, इल्तुतमिश सॉरी ऐबक का बेटा था आराम शाह। आराम शाह की मृत्यु करके गद्दी पर कौन बैठता है? इल्तुतमिश बैठता है, जो किसका दामाद होता है? कुतुबुद्दीन ऐबक का दामाद होता है। आराम शाह ऐबक का कौन होता है? बेटा होता है, ठीक है। वही बात करते हैं मोहम्मद गौरी, तो मोहम्मद गौरी का गुलाम कौन था? ऐबक था, ठीक है। मोहम्मद गौरी गजनी चला गया था और इसको यहां पर छोड़ गया था कि इसको आप संभालिएगा, ठीक है, अपने गुलाम के लिए। और जो मोहम्मद गजनबी था उसने क्या किया था? सोमनाथ के मंदिर पर एक हज़ार पच्चीस एक हज़ार पच्चीस सौ ईस्वी में, एक हज़ार पच्चीस ईस्वी में सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया था और भारत पर सत्रह बार इसने आक्रमण किया था, है ना। इसके बारे में हमने देखा था जब हमने क्या क्या पढ़ा था, तुर्कों का उदय पढ़ा था, तो बहुत ही अच्छी प्रकार से देख रखे हैं और सारे के सारे क्वेश्चन हम यहाँ पे हम यहाँ पर थोड़े से रिवाइज भी करते हुए चलेंगे, ठीक है। थोड़े से क्या करेंगे हम, रुकिएगा थोड़ा सा, रिवाइज भी करते हुए चलेंगे, ठीक है, जो कि आपके लिए रिवाइज होते रहे और कंफ्यूजिंग ना हो कि कहां से कहां हम बोल रहे हैं, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, इल्तुतमिश भारत में मुस्लिम संप्रभुत्ता का जनक था, किसके विचार हैं? ये किसके विचार हैं आपको बताना है कि इल्तुतमिश जो है भारत में मुस्लिम संप्रभुता का जनक था, किसके विचार हैं? ये अपने आप को कह सकते हैं भगवान से नीचे मानता था अपने साम्राज्य के लिए, ठीक है, तो बताइएगा। तो इल्तुतमिश भारत में मुस्लिम संप्रभुता का जनक था, किसके विचार हैं? डॉक्टर ईश्वरी प्रसाद के, डॉक्टर आशीर्वादी लाल श्रीवास्तव के, या फिर डॉक्टर आर पी त्रिपाठी के, या फिर डॉक्टर ए जी पांडे के। राइट आंसर क्या होगा? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखो बात करते हैं, इल्तुतमिश जो था वो भारत में मुस्लिम संप्रदाय का जनक था, मतलब मुस्लिम संप्रदाय का जनक कह सकते हैं एक प्रकार से कि मुस्लिम का विस्तार करना चाहता था ये, ठीक है, इसलिए इसे जनक कहा जाता है। पहला दिल्ली का शासक यही था, इसलिए। तो इसने क्या किया था, यहाँ के जो कुछ लोग थे, हिंदू कह सकते हैं, ठीक बना रहा हूं बस, हिंदू कह सकते हैं, मुस्लिम हो सकते हैं, सिख हो सकते हैं, ईसाई हो सकते हैं, उन पर दबाव डाला और उन्हें किसका पाठ पढ़ाया भाई? पाठ पढ़ाया मुस्लिम का। तो पाठ कहां देखने को मिलेगा? त्रिपाठी में। राइट आंसर लगा देना ऑप्शन नंबर सा, ठीक है, कि भाई मुस्लिम संप्रदाय का जनक क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसने हिंदू हिंदू सिख ईसाई जो होते हैं उन पर क्या डाला होगा? प्रभाव डाला होगा और उनको पाठ पढ़ाया होगा, इसीलिए इसे मुस्लिम संप्रदाय का जनक कहा जाता है। तो right answer option number Tripathi से, पाठ से पाठ ही निकल जाएगा कि R doctor R P Tripathi. याद करने की ट्रिक है, थोड़ी सी हिंट है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहां दे रखा है इल्तुतमिश की मृत्यु किस अभियान के पश्चात हुई थी? जो इल्तुतमिश था उसकी मृत्यु किस अभियान के साथ पश्चात हुई थी, आपको बताना है। लाहौर, मालवा, रणथंभौर या फिर बामियान। बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। मैंने पहले भी आपको बता रखा है, जब इल्तुतमिश आए ट्रिक बनाना मिस, क्या मिस, किसी को मिस करने की बात हो रही, किसी को याद करने की बात हो रही है, तो यहां कहीं लाहौर में किसी लाहौर को याद करेंगे? नहीं। क्या मालवा को याद करेंगे? नहीं। क्या रणथंभौर को याद करेंगे? नहीं। किसको याद करेंगे भाई? बामियान। तो यहां पर देखो एक मां और या छुपा हुआ है, किसको याद करेंगे भाई? है ना, मैया को याद करेंगे, मैया को याद करेंगे। इस प्रकार से बना लेना ट्रिक, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इल्तुतमिश ने किस मुद्रा का सिक्का जारी किया? इल्तुतमिश ने किस मुद्रा का सिक्का जारी किया था, आपको बताना है। जीतल, टंका, दाम या फिर पैसा। पहली वाली वीडियो में सब बता रखा है मैंने, तो थ्योरी वाइज पढ़ाई थी थोड़ी सी, तो बात करते हैं लास्ट की वीडियो देखना, थ्योरी वाइज है, उसमें सब कुछ डिटेल में बता रखा है। ये जो इल्तुतमिश था उन्हें दो चलाए थे, एक चलाया था जीतल।
और एक चलाया था टंका, ठीक है। जो जीतल था वो किसका था? वो तुम्हारा हो जाता है तांबा का, और जो तुम्हारा टंका था, जीतल हाट जो टंका था वो तुम्हारा हो जाता है चांदी का, ठीक है। ये किसका था? चांदी का हो जाता है। तो दोनों के दोनों आपको याद होने चाहिए। इल्तुतमिश ने किस मुद्रा का सिक्का जारी किया था? जो सिक्का जारी किया था वो जीतल का भी किया था, टंका भी किया था, मगर ज्यादा मात्रा में क्या किए थे? जीतल किए थे। तो इसलिए राइट आंसर कहां जाएंगे? जीतल की ओर जाएंगे। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा, ठीक है। टंका की ओर नहीं जाए क्योंकि ये चांदी के थे, ज्यादा मात्रा में नहीं चला सके थे। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। इल्तुतमिश द्वारा जीतल का सिक्का किस धातु के, किस धातु में ढला गया था? तो बताइएगा, जो जीतल का, जो जीतल था वो किस धातु का बना हुआ था, ये आपको यहां पर बताना है, ठीक है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, अभी बताया था आपके लिए, है ना। जो पीतल, सॉरी इसके तो था ही नहीं, ठीक है, इन्हीं दोनों के थे। जो चांदी का हो जाता है वो तो था टंका, और जो तांबा का था वो कौन सा था? जीतल। तो हमसे पूछ क्या रखा है? वो पूछ रखा है कि जीतल किस सिक्का धातु का बना हुआ था? तो भाई तांबे का बना हुआ था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर बा हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, इल्तुतमिश के पराजित होने पर क्वाचा ने कहां शरण ली थी? जब इल्तुतमिश और क्वाचा के बीच युद्ध हुआ था तो जो क्वाचा था वो हार गया था और यहां से भाग उठ उठ खड़ा हुआ था, ठीक है। तो कह सकते हैं कि जो क्वाचा था ने कहां शरण ली थी आपको बताना है। पैद रखा है लाहौर का किला में, मुल्तान का किला में, खम भक्कर का किला में, रणथंभौर का किला में। कैसे याद करेंगे? बाचा, भाई कैसे बचा होगा, बचा कैसे होगा, पहली बात यह है। तो आप कहोगे भागकर बचा होगा। क्या? भागकर बचा होगा, वहां से भाग गया होगा तभी तो बचेगा, बिल्कुल। तो भागकर का किला में, ठीक है, राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा हो जाएगा भागकर का किला में। आगे देखो, इल्त इल्तुतमिश द्वारा टंका सिक्का किस धातु का बना हुआ था? तो अभी हमने देखे थे दोनों, जीतल था तांबे का और टंका हो जाता है किसका? चांदी का। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा आ। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखो, चालीसा दल का गठन किसने किया था? जो चालीसा दल है उसका गठन किसने किया था आपको बताना है। बलबन ने, या फिर हो जाता है इल्तुतमिश ने, ऐबक ने, या फिर रजिया ने। इसे कहते हैं तुर्कान ए चिलहगनी, है ना, चिलहगानी, तुर्कान ए चिलहगानी। इसे चालीसा दल भी कहा जाता है, तुर्कान ए चिलहगानी भी कहा जाता है। तो बात करते हैं चालीसा दल या तुर्कान ए चिलहगानी का गठन किसने किया था? तो वह किया था इल्तुतमिश ने। किसने किया था? इल्तुतमिश ने किया था। और इसका जो अंत करता है वो लास्ट में करेगा बलबन। जब हम बलबन के बारे में पढ़ेंगे तो देखेंगे, ठीक है। लास्ट कौन करेगा? बलबन करेगा। अयोध्या के एक तख्त था उस पर लटका देता है किसको? आ, वो होता है तुम्हारा अमीन खां को, ठीक है। अमीन खां को तख्त पे लटका देता है, एक ही होता है अमीन खां, ठीक है, उसको अयोध्या के तख्त पे लटका देता है और उसकी वहां पर मृत्यु हो जाती है। वहीं से जो चालीसा का होता एक बंदा कम हो जाता है और वहीं से चालीसा का अंत हो जाता है। वो बलबन के द्वारा किया गया था, वो हम आगे देखेंगे। यहां दे रखा है तबकाते नासरी ग्रंथ किसकी रचना है? जो तबकाते नासरी है ये ग्रंथ किसकी रचना है आपको बताना है। अमीर हसन की, हसन निजामी की, अमीर खुसरो की या फिर बलबन की। राइट आंसर क्या होगा? तबकाते नासरी किस की ग्रंथ जो है वो किसका है, कैसे याद करेंगे? तबकाते नासरी, ना तो सिर है, नासिर कह रहा है ना, नासरी, नासिर, सिर तो है नहीं, फिर भी वो चल रहा है, फिर भी वो चल रहा है। इस प्रकार से याद करो कि ना सिर है फिर भी वो चल रहा है। इसका मतलब चल रहा है तो लोग उसे देख के क्या करेंगे भाई, अचंबा मानेंगे और हंसेंगे, हाँ क्या बात है, है ना, कि भाई बिना सर के चल रहा है। तो कहां देखेंगे? Hasan Nizami. Right answer option number हो जाएगा कौन सा? ऑप्शन नंबर बा हो जाएगा। ट्रिक हमने बना दी और आपको याद भी हो गया। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यहां रखा है इक्ता व्यवस्था की सर्वप्रथम किसने जारी किया था? यह भी हमने पहले वाली वीडियो में देख रखा है डिटेल में, ठीक है। तो बात करते हैं इक्ता व्यवस्था की को सर्वप्रथम किसने जारी किया था? जो इक्ता व्यवस्था थी उसको जारी किसने किया था? ऐबक ने? बिल्कुल नहीं, ना तो रजिया ने और ना ही बलबन ने किया था। राइट आंसर क्या हो जाएगा? इल्तुतमिश ने किया था, ठीक है। इक्ता जो व्यवस्था थी उसका सर्वप्रथम जारी किसने किया था? इल्तुतमिश ने किया था। आगे बढ़ते हैं, यहां देखा है मिनहाज ने किसे सुल्तान ए शहीद कहा है? ये हमने कल देखा था, ये हमने कल ट्रिक भी बनाई थी इसकी। तो बात करते हैं मिनहाज ने किस सुल्तान ए, किसे सुल्तान ए शहीद कहा है, तो इसका आंसर बताना है कौन सा हो जाएगा। लगा दिया होगा, लगा दिया होगा अब तक। शहीद, जब कोई शहीद हो जाता है तो हम क्या करते हैं, उसे मिस करते हैं। तो मिस मतलब इल्तुतमिश। भाई कल वाली ट्रिक आपको याद हुई, रिवाइज हुई है ना, बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है सर्वप्रथम किसने यह मत प्रकट किया कि इल्तुतमिश दिल्ली के सिंहासन का अपहरण करता था? जो इल्तुतमिश था वो दिल्ली के सिंहासन का अपहरण करता था, ये बात कही क्यों गई थी? पहली बात ये होनी चाहिए आपको। अभी मैंने बताया था कौन था, ऐबक था, गुलाम वंश का प्रथम शासक। गुलाम वंश का बेटा होता है आराम शाह। कौन? आराम शाह। आर ऐबक की हो जाती है मृत्यु, आराम शाह पड़ जाता है अकेला। उसके बाद मौका देखकर इसे एक नाम होता है, वो हम आगे देखेंगे, ठीक है, वो हम आगे देखने वाले हैं।
एक नाम होता है वो इसे बुलाता है और आराम शाह की कौन कर देता है? इल्तुतमिश मृत्यु हो जा, मृत्यु कर देता है और दिल्ली के सिंहासन पर बैठता है। इसीलिए इसे कहते हैं क्या? अपहरणकर्ता। ठीक है, इल्तुतमिश दिल्ली के सिंहासन का अपहरण करता था, इसीलिए इसे कहा जाता है। तो ये बात किसने कही है ये आपको बताना है। मिनहाज ने, डॉक्टर आर्नोल्ड ने, या फिर अलबरूनी ने, या बर्नी ने। तो देखो बर्नी तो कहेगा नहीं, ना तो अलबरूनी कहेगा और ना ही मिनहाज। कौन कहेगा? डॉक्टर आर्नोल्ड। कौन? डॉक्टर आर्नोल्ड कहेगा। ठीक है, ऐसा याद करो कि अपहरण कर दिया तो वो कह रहा है नोल्ड को कर दो बोल्ड, है ना, बोल्ड। अब बोल्ड हुआ, ठीक है भाई, तू अपहरण हो गया तो क्या हो गया, तो बोल्ड हो गया, अब तो गेम खेलेगा ही नहीं। ठीक है, तो इस प्रकार से याद हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां दे रखा है तुम्हारा कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु के बाद किस अमीर ने इल्तुतमिश को दिल्ली आने का निमंत्रण दिया था? तो वही बात अभी हमने कहा था ना कि एक बंदा मिलेगा आपके लिए, वह कौन है ये आपको बताना है इसमें से। बुगरा खां, बलबन, या अपना हो जाता है कौन सा, आगे देखिएगा, बुगरा खां, बलबन, अली, अली इस्माइल, या फिर तुम्हारा हो जाता है सैफुद्दीन। राइट आंसर क्या होगा देखिएगा। कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु के बाद फिर अमीर, किस अमीर ने इल्तुतमिश को दिल्ली आने का निमंत्रण दिया था, आराम शाह को मारने का निमंत्रण दिया था? वही बात यहाँ पर हो रही है। तो वह कौन था आपको बताना है। बुकरा, बुगरा खां नहीं यार, जो बुगरा खां है वो कौन है? बलबन का बेटा है। किसका है? बलबन का बेटा। जो बलबन का बेटा होता है वो होता है बुगरा खां, इसे हम आगे देखेंगे। ठीक है, बलबन ने बिल्कुल नहीं, ना ही सैफुद्दीन ने। कौन बुलाएगा? मिस। भाई किसी को मिस करते हैं तो क्या करते हैं भाई? मुस्कान होगी ना होगी? बिल्कुल, हम किसी को मिस करते हैं तो मुस्कान होगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं अली इस्माइल है ना, इस्माइल दे रहे हैं कि भाई आप आइए, है ना, कोई इस्माइल देगा तो आप बिल्कुल जाओगे। तो वही बात यहाँ पर हो गई, कोई वो इस्माइल दे रहा है भाई आइए आप, ठीक है। तो वही बात यहाँ पर हो गई कि अली इस्माइल ने इस्माइल दी और इल्तुतमिश भागे चले आए कहाँ पर? दिल्ली पर। आराम शाह की हत्या कर दी और दिल्ली सिंहासन पर बैठ गए। ठीक है, तो बिल्कुल आराम से याद हो गया। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो फ्रेंड्स, हमने थ्योरी वाइज सब पढ़ा रखा ही है। अगर थ्योरी की क्लास आप देखते तो यहाँ पर आपको बहुत सहूलियत हो जाती, इसीलिए हम थ्योरी पढ़ाते हैं। मतलब हमारा ये नहीं है मैं मैन मत से कि आपके लिए बस पॉइंट बाई पॉइंट दे दें और बस कि भाई ये सही है बस काम खत्म। नहीं भाई, आप थ्योरी वाइज पढ़ोगे तभी तो आपको थोड़ा बहुत ज्ञान होगा और एग्जाम में अच्छे प्रकार से लिख पाओगे। तो थ्योरी वाइज आपको पढ़ना चाहिए। ठीक है, पहले थ्योरी वाइज आपको पढ़ना चाहिए, चाहे आपका ऑप्शन वाइज हो चाहे कोई भी हो, तो थ्योरी वाइज इसीलिए पढ़ाते हैं हम कि आपका एक भी क्वेश्चन बाहर ना जा पाए, चाहे आपका ऑब्जेक्टिव आए चाहे आपका लिखित हो, ठीक है, एक भी क्वेश्चन बाहर ना जा पाए। तो आगे बढ़ते हैं, यहां दे रखा है शमसी वंश का अंतिम शासक कौन था? जो शमसी वंश था उसका अंतिम शासक कौन था, ये आपको बताना है। शमसी वंश का अंतिम शासक बलबन था, नसरुद्दीन महमूद था, रजिया थी, या फिर आराम शाह था? तो बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, बताइएगा। शमसी वंश का अंतिम शासक, हाँ जी बताइएगा। बलबन था? बिल्कुल नहीं। रजिया थी? बिल्कुल नहीं। आराम शाह था? बिल्कुल नहीं। कौन था? नसरुद्दीन महमूद था। कौन था? नसरुद्दीन महमूद अपना हो जाता है right answer option number B. इसकी ट्रिक तो मैंने नहीं बनाई है, मगर शमसी वंश नसरुद्दीन महमूद है ना, रुकिएगा, नसरुद्दीन, यहाँ पे क्या है, सी, हाँ बन गई भी, बन गई, ट्रिक भी बन गई, ट्रिक थी, ठीक है, बन जाएगी भी, रुकिएगा। देखो बात करते हैं नसरुद्दीन की। नसरुद्दीन था कौन, पहली बात ये आपको याद होनी चाहिए, तभी आप ट्रिक बना पाओगे, ठीक है। नसरुद्दीन जो हो जाता है वो हो जाता है बलबन का दामाद। कौन? बलबन का दामाद था नसरुद्दीन। नसरुद्दीन जो हो जाता है वो हो जाता है बलबन का दामाद। और जो नसरुद्दीन था इसकी एक खास विशेषता हो जाती है, ये टोपी सीकर, आपने सुना होगा कि टोपी सीकर जीवन यापन करने वाला सुल्तान, है ना, टोपी सीकर जीवन यापन करने वाला सुल्तान कौन था? वह यही है नसरुद्दीन। तो यहां पर सीने की बात होगी, सी कर, तो यहां पर भी आपको सी देखने को मिलेगा कि समसी, है ना, सीने की बात हो रही है, टोपी सीने की बात हो रही है, टोपी सीकर ये अपना जीवन यापन करता था, तो ये हो जाता है शमसी वंश का अंतिम शासक कौन? नसरुद्दीन महमूद। टोपी सीकर जीवन यापन करता था, यह भी क्वेश्चन बन सकता है, ध्यान रखना। कौन करता था? नसरुद्दीन महमूद। किसका दामाद था? बलबन का दामाद था नसरुद्दीन महमूद। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां देखिएगा, इल्तुतमिश ने किस वर्ष बंगाल को दिल्ली सल्तनत में शामिल किया था? जो इल्तुतमिश है उसने बंगाल को दिल्ली सल्तनत में कब शामिल किया था? अब यहां देखो थोड़ा सा वर्ड हिंट मिलेगी और ट्रिक बनाएंगे हम, देखिएगा पहले आप माइंड लगाइए कौन सा राइट आंसर होगा। तो बात करते हैं 1216, 1227, 1229, 30, 1230, 31। कैसे याद करेंगे? यहां पर 30 में से निकाल लो 3, इनको जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा? 4।
किसी के गाल पर तीन चार दो, है ना। बंगाल, किसी के गाल पे क्या कहोगे आप? कहते हैं तीन चार दो इसके गाल पे, ठीक है। तो तीन और चार याद रहेगा। राइट आंसर ऑप्शन नंबर दा। 1230 और 31 में क्या किया था इन्होंने, जो इल्तुतमिश था इन्होंने बंगाल को दिल्ली सल्तनत में मिला लिया था। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर दा अपना रहने वाला है। आगे देखिएगा, चंगेज खां का वास्तविक नाम क्या था? जो चंगेज खां था उसका वास्तविक नाम पूछ रखा है। आयजा अजाय खां, तैमुचिन, संगम, कुतुब। राइट आंसर क्या होगा? चंगेज खां। तो चंगेज खां से चा निकाल लेना और यहां पर चा ही देख लेना, राइट आंसर हो जाएगा तैमुचिन। कौन? तैमुचिन। चंगेज खां का वास्तविक नाम क्या था? तैमुचिन हो जाता है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर क्या रहने वाला है? ऑप्शन नंबर बा रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और इसकी पीडीएफ अगर किसी को चाहिए, इसकी पीडीएफ पीडीएफ तो लेना ही पड़ेगी आपको, ठीक है, पीडीएफ तो लेना ही लेना पड़ेगी क्योंकि आपको भाई पढ़ना है, है ना। इसमें अच्छे नंबर लाना है, सौ में से सौ कवर करना है तो आपको पढ़ना पड़ेगा। मेरा मानना है कि आप 95 प्लस क्वेश्चन करके आएंगे, 95 प्लस क्वेश्चन करके आएंगे। अगर अच्छी प्रकार से मेरी वीडियो को आप देख लेंगे तो 95 की बात कर रहा हूं, 95 क्वेश्चन यहां से मैं दिखा सकता हूं, ठीक है। 95 क्वेश्चन यहां से आएंगे, आप देख सकते हो, ठीक है। और अच्छी प्रकार से हम इसी प्रकार से पढ़ते रहेंगे। सबसे टॉप स्कोर करना है, क्या करना है भाई? सबसे टॉप स्कोर करना है, ध्यान रखना। तो बात करते हैं, एक का भी क्वेश्चन पिचासी से अगर नीचे आए क्वेश्चन, ठीक है, तो बहुत बुरा हो जाएगा, ठीक है। सौ में से पिचासी प्लस क्वेश्चन करना है प्रत्येक बंदे को और अच्छी प्रकार से पढ़ना है इसमें। तो बात करते हैं, बहुत ही इजी सब्जेक्ट होता है, अच्छी प्रकार से देखना है इसे बस, ठीक है। बात करते हैं यहां पर आगे, इल्तुतमिश का अंतिम अभियान किस स्थान पर हुआ था? एक एक चीज को शॉर्ट ट्रिक से याद करा रहा हूं बस। चार से पांच बार अगर देख ली वीडियो एक, तो एक भी क्वेश्चन नहीं बचने वाला सिर्फ देखते ही देखते। मगर कुछ जो थ्योरी वाइज हैं उन्हें लिख लेना और एक बार पीडीएफ को रिवाइज कर लेना कि किस प्रकार से ट्रिक बताई है, ठीक है। खुद उन्हीं ट्रिक से लगाना है उसके लिए, ठीक है भाई, जो कि रिवाइज होता रहे। इसे सिर्फ कितना देना है? एक घंटा देना है, सिर्फ एक घंटा। एक घंटे में धुआं उड़ा दोगे। बात करते हैं आगे, पर डे एक घंटा दो इसके लिए, पिचासी प्लस होगा, ठीक है। तो बात करते हैं इल्त, इल्तुतमिश का अंतिम अभियान किस स्थान पर हुआ था? पहला दे रखा है बामियान पर, दौराला पर, ग्वालियर पर, गजनी पर। तो गजनी का कोई नामो निशान इसके में तो है ही नहीं, है ना। गजनी का नामो निशान तो कोई है ही नहीं। गजनी कहां पहुंच गया? अफगानिस्तान में। तो बताओ कौन सा हो जाएगा?
मैंने बताया ना, मिस करेंगे किसको करेंगे? मिस, मिस करेंगे भाई मैया को। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा, मैया मतलब मियाँ, ठीक है, बामियान को। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ आने वाला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां दे रखा है खोखर किस क्षेत्र के निवासी थे? पहला दे रखा है बामियान के, जालौन के या जालौन के, हैं सॉरी जालौर और जालौन और ग्वालियर के। राइट आंसर क्या होगा? खोखर किस क्षेत्र के निवासी थे? बताइएगा राइट आंसर क्या रहने वाला है इसका। हो गया ना भाई, हो गया, हो गया, खेल गए है ना, खेल गए भाई, खेल गए। खोखर, खोखर है ना, खोखर बामियान। कैसे याद करें? ऐसा करना, इसकी ट्रिक आप ही याद कर लेना, ठीक है, इसकी ट्रिक आप बनाओ, एक आपके लिए ही है। तो बात करते हैं खोखर किस क्षेत्र का निवासी थे? तो खोखर जो हो जाते हैं बामियान के निवासी थे। किसके? बामियान के निवासी हो जाते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, देखो इसको याद कर लेना आप, ठीक है, एक ही बस क्वेश्चन छोड़ रहा हूं आपके लिए। बात करते हैं इक्ता प्रणाली की शुरुआत भारत में किसने की? जो इक्ता प्रणाली है उसकी शुरुआत भारत में किसने की थी? कितनी बार पढ़ लिया अब तक रट गया होगा कि इक्ता, चालीसा, इन सब की शुरुआत किसने की थी? इल्तुतमिश ने की थी। किसने की थी? इल्तुतमिश ने की थी। रजिया सुल्तान इल्तुतमिश की बेटी थी। जो अलाउद्दीन है इसकी बात तो कुछ है नहीं, अलाउद्दीन तो आ जाएगा खिलजी वंश में। बलबन कौन आता है? बलबन तो इसी में आएगा ही, अगले देखेंगे हम, ठीक है, आगे देखते हैं। यहां देखा है इल्तुतमिश ने आराम शाह का वध करके, देखो यहां पर वही बात हुई, इल्तुतमिश ने आराम का, आराम शाह का वध करके स्वयं को सुल्तान घोषित किया था। कब किया था ये आपको यहां पर पूछ रखा है, कौन सा राइट होगा? कोई बंदा था, कोई बंदा क्या था, कोई बंदा था भाई वो कर रहा था क्या, आराम कर रहा था, है ना। कोई बंदा था वो क्या कर रहा था भाई, आराम कर रहा था। ये इल्तुतमिश आया और यहाँ पर गहरा वार किया और उसके पेट पर क्या किया, गहरा वार किया और इसकी हो गई मृत्यु आराम शाह की और दिल्ली सल्तनत पर बैठ गया। तो 11 से क्या करेंगे, गहरा वार कर रहे हैं तो गहरा मतलब 11, तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, आ हो जाएगा। ट्रिक बना दी, आपको याद भी हो गया, है ना। तो बात करते हैं इल्तुतमिश ने आराम शाह का वध करके स्वयं को सुल्तान घोषित किया था। कब किया था भाई, गहरा बार किया था। वो बेचारा सो रहा था, है ना, वो बेचारा सो रहा था, छुरी से गहरा बार किया और ये गद्दी पर बैठ गया। तो 1211 राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा आ। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां दे रखा है इल्तुतमिश ने आराम शाह को 1210 ईस्वी में किस युद्ध में पराजित किया था? इल्तुतमिश ने आराम शाह को 1210 ईस्वी में युद्ध में पराजित किया था, कौन सा था ये आपको बताना है।
बताइएगा। ग्यारह में तो डेथ कर देगा, बारह में दस में क्या होगा? युद्ध होगा। तो कौन सा था? युद्ध का युद्ध, पानी के युद्ध, या फिर बदायूं के? पानी की तो कोई बात ही नहीं है यहाँ पर, पानीपत का युद्ध तो है ना, ये तो खत्म है। तराइन का युद्ध तो पहले हो चुका है ग्यारह सौ इक्यानवे बानवे में गौरी पृथ्वीराज चौहान। बदायूं का, बदायूं का तो कोई बात ही नहीं है यहाँ पर, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्योंकि बदायूं का सूबेदार तो कौन था? आगे देखेंगे हम, ठीक है। तो बात करते हैं युद्ध के युद्ध में, है ना, क्या हो जाएगा? युद्ध के युद्ध में सारे ऑप्शन काट दिए, सिर्फ ऑप्शन काट के तो निकल आया आंसर, है ना, बिल्कुल। तो ऐसे भी याद कर सकते हैं कि आराम शाह, आराम शाह किसका बेटा था? ऐबक था, ऐबक का बेटा था। ऐबक बेचारे की मृत्यु हो जाती है, आराम शाह अकेला पड़ जाता है, बिल्कुल जुदा था, है ना, बिल्कुल जुदा, सबसे जुदा। अभी डेथ हुई, बिल्कुल जुदा हुआ था, और जुदा हुआ तो जुद, जुदा हुआ तो जुद, और इसकी डेथ कर दी गई। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, युद्ध के युद्ध में, है ना, युद्ध के युद्ध में। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखा है निम्न में से किसने सिंध नदी में डूबकर आत्महत्या कर ली? तो सिंध नदी में डूबकर किसने आत्महत्या की थी, ये आपको बताना है, बताइएगा। जो कह सकते हैं भाख्यार का किला हमने देखा था, किसका? भाख्यार का किला देखा था, जब इल्तुतमिश, किसकी? इल्तुतमिश और क्वाचा के बीच हुआ था युद्ध। किसके? इल्तुतमिश और क्वाचा के बीच होता है युद्ध, और ये कहाँ चला जाता है? भाग जाता है। भाकर का किला आपने देखा था इससे पहले, है ना, भाकर का किला भाग जाता है कौन? बाचा बचकर, और ये बेचारा बचकर भाकर का किला में तो चला जाता है, मगर उस कारण ये क्या कर लेता है? डेथ कर लेता है सिंधु नदी में डूबकर। कहां पर? सिंधु नदी में डूबकर इसकी मृत्यु हो जाती है। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, 1226 ईस्वी में इल्तुतमिश ने जीता था। 1226 ईस्वी में इल्तुतमिश ने क्या जीता था आपको बताना है। रणथंभौर, मंदोर, जालौन, बयाना। तो राइट आंसर क्या होगा? इल्तुतमिश ने 1226 ईस्वी में रणथंभौर जीता था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ रहने वाला है, ठीक है। इसको देख लेना आप, दो क्वेश्चन आपके लिए दे दिए। या देखो लास्ट क्वेश्चन है इल्तुतमिश से, बात करते हैं जीतल किस धातु का सिक्का था? वही रिवाइज हो गया फिर से। तो बात करते हैं, हमने देखा था कौन सा, एक था जीतल और एक था टंका। ये दोनों की दोनों किसने चलाए थे? इल्तुतमिश ने चलाए थे। जीतल जो था वो तांबा का बना हुआ करता था और जो टंका था वो चांदी का बना हुआ करता था। दोनों के दोनों सिक्के थे, मगर कह रहा है धातु का सिक्का था कौन सा था? तो वह कह सकते हैं जीतल किसका था? जीतल तांबे धातु का सिक्का था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा हो जाएगा, ठीक है। बिल्कुल इजी क्वेश्चन, बार बार रिवाइज हो गया, हमें याद भी हो गया। अब यहां पर हमारा जो था इल्तुतमिश जो हो जाता है वो समाप्त हो जाता है। इल्तुतमिश के बारे में एक फैक्ट्स देख लो, थोड़ा सा और बच गया है, ठीक है। जो बात करते हैं कुतुब मीनार थी, जो ऐबक ने इससे पहले पढ़ा रखा है, मगर यहाँ पर थोड़ा देर रखा है, लास्ट हो रहा है तो इसको देख लेते हैं एक बार। ऐबक ने एक मीनार का निर्माण करवाया था दिल्ली ने, दिल्ली में जिसका नाम था कुतुब मीनार। कुतुब मीनार का ऐबक निर्माण करवाता है, मगर ये सिर्फ एक ही मंजिल बना पाता है और इसकी क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। उसके बाद इसका जो दामाद हुआ करता था यही इल्तुतमिश, इल्तुतमिश आता है, इल्तुत, ठीक है, इल्तुतमिश जो आता है वह इसका निर्माण करवा देता है। कितनी मंजिल? चार मंजिल बनवा देता है। उसके बाद बिजली के कारण इसकी क्या हो जाती है, बिजली के कारण कुतुब मीनार की जो ऊपरी मंजिल थी वो ध्वस्त हो जाती है, ध्वस्त हो जाती है, टूट जाती है। फिर कौन आता है? फिरोज शाह तुगलक आता है। फिरोज शाह तुगलक आता है और इस मंजिल को जो खराब हो गई थी बिजली के टूटने से, इसे सही करवा देता है और नौ फीट बढ़कर ये मंजिल क्या होती है, पांच मंजिला हो जाती है। कितनी? पांच मंजिला ये हो जाती है। पहले एक मंजिल इल्तुत कुतुब कुतुब मीनार ऐबक ने बनवाई, इल्तुतमिश ने चार मंजिल पूरी करवा दी, फिर बिजली के कारण ध्वस्त हो गई तो जो फिरोज शाह तुगलक थे उन्हें नौ फीट बढ़वा कर, कितनी, नौ फीट और बढ़वा कर इसको पांच मंजिला में क्या कर दिया, कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पर इतना सा फैक्ट्स और है इल्तुतमिश से, क्योंकि इसने क्या करवाई थी, कुतुब मीनार का कार्य पूरा करवाया था। तो ध्यान रखना किसने, इल्तुतमिश ने। तो बस इतना ही क्वेश्चन यहां से बनेगा, इसको आंसर ले सकते हो। तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और पीडीएफ जरूर डाउनलोड कर लेना। क्या पीडीएफ? पीडीएफ जो है वो जरूर डाउनलोड कर लेना। हमारी साइट है W W W paperhacker dot in, वहां पर आपको ये मिल जाएगी, क्योंकि यहाँ पर आपको रिवाइज करने में बहुत समय लगेगा, बार बार रिवाइज नहीं कर सकते यहाँ से, ठीक है। तो आप उस पीडीएफ को खरीद लेना और पीडीएफ पे आपको लिख लेना है थोड़ा सा, ठीक है, या ना लिख पाओ जो बचे वो अपने नोट्स में उतार लेना, ठीक है। और जो ट्रिक मैंने बताई है वही ट्रिक से इनको सारों को याद करते चला जाना, ठीक है। अब बढ़ते हैं, तो बस यहीं पे देखेंगे, अगले फिर देखने वाले हैं कौन सा आएगा। हम्म अगले आने वाला है तुम्हारा रजिया सुल्तान के बारे में हम देखेंगे, इल्तुतमिश की बेटी होती है, ठीक है। तो इसके बारे में आगे वीडियो में देखेंगे और इस वीडियो को अच्छे प्रकार से रिस्पॉन्स देना, वीडियो को शेयर करना, लाइक करना, ठीक है। तो फ्रेंड्स जय हिंद, जय भारत।